Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. I am Nimra Zafar. The topic which is under discussion today is the Paris Agreement 2015. आज के इस टॉपिक में हम स्टडी करेंगे कि Paris Agreement जो है, जो climate change जो है उसकी वजह से ये एग्रीमेंट हुआ था, तो ये किन किन कंट्रीज़, कितनी कंट्रीज़ के दरमियान हुआ था, कहाँ पर ये एग्रीमेंट साइन हुआ था, इन्फोर्स कब हुआ था, इसके ऑब्जेक्टिव्स क्या क्या थे, क्यों ये एग्रीमेंट साइन किया गया था, फ्रेमवर्क के बारे में डिस्कस करेंगे। फिर हम ये डिस्कस करेंगे कि इस एग्रीमेंट की सक्सेस जो है वो कहाँ तक है और क्या पाकिस्तान इस एग्रीमेंट का हिस्सा है या नहीं है। तो सबसे पहले आते हैं Paris Agreement 2015 जो है ये किसके थ्रू साइन किया गया था। ये जो थी ये twenty first conference of United Nation Framework Convention on Climate Change U N F C C C जो है इसके थ्रू ये एग्रीमेंट साइन किया गया था। और ये एक हिस्टोरिक डील थी जो कि उन कंट्रीज़ जो कि इसका हिस्सा है उन पर लीगली बाइंडिंग नहीं थी, ठीक है, जो कि इसका एक नुकसान भी था इस एग्रीमेंट का, एक डिस जिसको हम कह सकते हैं कि ये एग्रीमेंट जो है इसकी वजह से ज़्यादा वैल्यूएबल नहीं था क्योंकि ये लीगली बाइंडिंग नहीं था उन कंट्री पर, कंट्रीज़ पर जो इसका हिस्सा थी। इस एग्रीमेंट के 32 पेजेस थे, 29 आर्टिकल्स थे और 196 कंट्रीज़ जो थी उन्होंने पार्टिसिपेट किया था Paris Agreement को साइन करने में। और ये ट्वेंटी फर्स्ट कॉन्फ्रेंस जो है U N F C C C की, और ये ट्वेंटी फर्स्ट कॉन्फ्रेंस थी इसकी जिस जिसमें इस एग्रीमेंट को साइन किया गया था। कहाँ पर ये एग्रीमेंट साइन हुआ था? At Le Bourget near Paris in France. और कब ये एग्रीमेंट साइन हुआ था? ट्वेल्थ ऑफ दिसंबर 2015। और इन्फोर्समेंट इसकी कब हुई थी? फोर्थ ऑफ नवंबर 2016। अब आते हैं कि ये Paris Agreement है क्या, दरअसल क्यों एग्रीमेंट साइन किया था ये और इसकी वजह क्या थी, ऑब्जेक्टिव्स क्या है। Climate change इसकी रीज़न है, to stop global warming. Global warming एक बहुत बड़ा इशू बन चुका है जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा जो इस दुनिया को बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है और अभी भी हम इस चीज़ का शिकार हुए हुए हैं। और Global warming को दरअसल रोकने के लिए ये Paris Agreement जो है ये साइन किया था और ये Paris Agreement जो है ये 196 कंट्रीज़ के दरमियान में हुआ था। इस एग्रीमेंट का ऑब्जेक्टिव जो है वो था Global warming को रोकना, कार्बन डाइऑक्साइड की जो एमिशन है उसको रोकना। हम सब ये बात जानते हैं कि यूएस और चाइना जो कि सुपर पावर्स हैं, दोनों ही रिच कंट्रीज़ हैं, कार्बन डाइऑक्साइड एमिशन इन दोनों कंट्रीज़ में ही सबसे ज़्यादा होती है, जो कि रीज़न ये दोनों कंट्रीज़ बन गई हैं Global warming की, ठीक है। लेकिन पिस वो लोग रहे हैं इसमें जिनका कसूर नहीं है, जैसे कि पाकिस्तान, ठीक है। बेशक हम भी फॉसिल फ्यूल्स यूज़ करते हैं, Global warming में हमारा भी हिस्सा है, लेकिन जितना चाइना और यूएस कार्बन डाइऑक्साइड एमिशन में रोल प्ले करता है उतना बाकी कंट्रीज़ नहीं करती, लेकिन भुगतना बाकी कंट्रीज़ को पड़ता है, ठीक है। उसके अलावा ऑब्जेक्टिव क्या था? रीन्यूएबल एनर्जी रिसोर्सेज को यूज़ करने और यूटिलाइज़ करने का जो मशवरा था वो इस एग्रीमेंट में दिया गया था कि आप जो है वो फॉसल फ्यूल्स को यूज़ करने के बजाय, मतलब नॉन रीन्यूएबल एनर्जी रिसोर्सेज को यूज़ करने के बजाय आप रीन्यूएबल पर आएँ। ये एक तो चीपेस्ट वे है। दूसरी बात, इसमें कार्बन डाइऑक्साइड एमिशन नहीं होती, ठीक है। ग्रीन हाउस गैसेस जो हैं वो नहीं निकलती। ग्रीन हाउस गैसेस जैसे कि Global warming की हमें वजह पता है कि हम फॉसल फ्यूल्स यूज़ करते हैं, कोयला हम यूज़ करते हैं, पावर प्लांट से कोयला का धुआं निकलता है, इंडस्ट्री से धुआं निकलता है, गाड़ियाँ, ट्रक और ये सब चीज़ें, पेट्रोल यूज़ करते हैं हम, इन वजह इस वजह से होता है, जिसकी वजह से ग्रीन हाउस गैसेस जो हैं वो निकलती हैं और इसकी वजह से हमारी ओजोन लेयर भी डिप्लीट हो रही है। हमें बहुत ज़्यादा मसाइल का सामना भी करना पड़ता है, जैसे कि ड्राउट हो गया, फ्लड हो गया और बहुत सारी रीजंस हो सकती हैं, ठीक है। और अब इस Paris Agreement के थ्रू क्या हुआ था कि रीन्यूएबल एनर्जी रिसोर्सेज को यूज़ करने का कहा गया ताकि ग्लोबल टेम्परेचर जो है उसको मेंटेन किया जाए। और ये कहा गया कि तमाम की तमाम कंट्रीज़ जो हैं वो मेंटेन करेंगी टेम्परेचर को कितना, टू डिग्री सेल्सियस से बिलो होना चाहिए। और वो कहते हैं कि अगर आप कोशिश करें कि 1.5 डिग्री सेल्सियस से भी नीचे टेम्परेचर हो हर कंट्री का, जो कि एक बहुत अनरियलिस्टिक सी बात लगती है, ठीक है, क्योंकि Global warming बहुत ज़्यादा हो चुकी है, जिसकी वजह से इस टारगेट को अचीव करना बहुत मुश्किल है। लेकिन कुछ कंट्रीज़ ऐसी भी हैं जो इसमें बहुत ज़्यादा पॉजिटिव रोल प्ले कर रही हैं और उन्होंने ये टारगेट अचीव करने की पूरी पूरी कोशिश भी की है। और ये कहा गया इस एग्रीमेंट में कि हर कंट्री जो है वो कार्बन डाइऑक्साइड एमिशन को रिड्यूस करेगी और इतना रिड्यूस करेगी कि उसको नेट ज़ीरो तक लेकर आया जा सके by the mid of twenty first century तक कार्बन डाइऑक्साइड एमिशन ख़त्म हो जानी चाहिए। लेकिन ये ख़त्म नहीं हो रही। क्यों नहीं हो रही? क्योंकि हम सुनते ही कब है। मैंने आपको शुरू में बताया कि ये लीगली बाइंडिंग नहीं है। जब ये लीगली बाइंडिंग ही नहीं है, पनिशमेंट्स ही नहीं है कोई इस पर पूरा ना उतरने की, तो क्या जो रिच कंट्रीज़ हैं वो अपने जो रीन्यूएबल एनर्जी रिसोर्सेज हैं उनको यूज़ कर रही हैं। कोयला अभी भी यूज़ हो रहा है, पेट्रोल अभी भी यूज़ हो रहा है, गैस, हर चीज़, ये हम यूज़ करने से जब तक बाज नहीं आएंगे तब तक क्या हम इन ऑब्जेक्टिव्स को पूरा कर सकते हैं? हरगिज़ नहीं कर सकते। क्योंकि अब इस एग्रीमेंट को साइन करने का कोई फ़ायदा हुआ जबकि ये लीगली बाइंडिंग ही नहीं है। जो कंट्रीज़ रिच हैं वो मज़ीद रिच होती जा रही हैं। क्यों होती जा रही हैं? क्योंकि उनके जो इंटरेस्ट है वो उनको पूरा कर रही है। कैसे पूरा कर रही है? जाहिर है चाइना और यूएस दोनों सुपर पावर्स हैं और यही दोनों रीज़न है Global warming की सबसे बड़ी रीज़न बनी हुई है, क्योंकि ये कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा एमिट करती हैं। क्यों एमिट करती हैं? क्योंकि ये नॉन रिन्यूएबल एनर्जी रिसोर्सेज को यूज़ नहीं करते। उसके अलावा इस एग्रीमेंट में एक फ्रेमवर्क भी दिया गया जिसमें तीन चीज़ें शामिल थी। क्या? Financial support to the countries, other countries, मतलब जो रिच कंट्रीज़ हैं वो इस Paris Agreement के ऑब्जेक्टिव्स को पूरा करने के लिए रिच कंट्रीज़ जो हैं वो पुअर कंट्रीज़ को फाइनेंशियली तौर पर सपोर्ट करेंगी। उसके अलावा टेक्निकल सपोर्ट भी प्रोवाइड करेंगी। कैसे? उनको पैसे देंगी पहली बात तो, ताकि वो इन ऑब्जेक्टिव्स को पूरा कर सकें, क्योंकि पास, उनके पास ऐसे रिसोर्सेज नहीं है, ठीक है। उनको टेक्निकल हेल्प भी प्रोवाइड की जाएगी, उनको स्किल्स सिखाई जाएंगी, उनको तरीका बताया जाएगा कि ये सब आपने कैसे करना है। दूसरा, उनकी कैपेसिटी बिल्डिंग की जाएगी, ठीक है। ये फ्रेमवर्क था जिसमें तीन चीज़ें शामिल थीं और ये Paris Agreement का हिस्सा थी। उसके अलावा एनडीसी की फॉर्मेशन हुई, नेशनली डिटर्मिन्ड कंट्रीब्यूशंस। ये एक ऐसी चीज़ थी जिसमें हर पाँच साल के बाद हर कंट्री जो है वो एक डॉक्यूमेंट्री फॉर्म में अपनी परफॉर्मेंस को शो कर, करेगी। कैसे? कि उसने किस कंट्री से सपोर्ट ली, रिसीव की, या किस कंट्री ने किस कंट्री को कितनी सपोर्ट की है, ठीक है, और वो किस हद तक कामयाब हुए हैं इन ऑब्जेक्टिव्स को पूरा करने के लिए, ये एनडीसी में वो बताएंगी। किसको? इसको, ठीक है। वो यहाँ पर हर पाँच साल के बाद रिव्यू किया जाएगा हर चीज़ को कि कहाँ तक हम कामयाब हो चुके हैं, फिर हर चीज़ को दोबारा से स्केल अप किया जाएगा, ठीक है। ये थे ऑब्जेक्टिव्स और फ्रेमवर्क जो कि Paris Agreement में हमने पढ़ लिए कि Paris Agreement क्या है, उसके ऑब्जेक्टिव्स क्या थे, क्यों साइन किया गया था, इसकी रीज़न क्या थी। तो इसकी वाहिद रीज़न क्या है? Climate change और Global warming को ख़त्म करना, इसकी एक रीज़न है। आगे हम देखते हैं कि ये किस हद तक सक्सेसफुल हुआ है ये एग्रीमेंट और क्या पाकिस्तान इस एग्रीमेंट का हिस्सा है या नहीं है। अब हम देखते हैं कि जो Paris Agreement है वो किस हद तक कामयाब है। वैसे बज़ाहिर अगर हम देखें तो इस एग्रीमेंट का कोई फ़ायदा तो नहीं हुआ, क्योंकि बज़ाहिर तो ये जो है ये बिग एमिटर्स जो हैं जैसे यूएस और चाइना कार्बन डाइऑक्साइड के उसको जो है पूछता तो है, लेकिन लीगली बाइंडिंग ना होने की वजह से कोई पनिशमेंट नहीं है। लेकिन exceptions are always there. Denmark और स्वीडन ये दो ऐसी कंट्रीज़ हैं जिन्होंने इस एग्रीमेंट के ऑब्जेक्टिव्स को पूरा करने के लिए बहुत कोशिश की और काफ़ी हद तक कामयाब भी हुए हैं। उन्होंने बहुत ज़्यादा पॉजिटिव रोल प्ले किया है। अब क्या पाकिस्तान इस एग्रीमेंट का हिस्सा है? तो yes, Pakistan is also part of this agreement. Recently Pakistan ने इस एग्रीमेंट को साइन किया है। अब हम देखते हैं इस एग्रीमेंट के Pros & Cons के क्या एडवांटेजेस हैं, क्या डिसएडवांटेजेस हैं। एडवांटेजेस की अगर हम बात करें तो जैसे कि हमने फ्रेमवर्क में पढ़ा था कि पुअर कंट्रीज़ को सपोर्ट मिल रही है रिच कंट्रीज़ की तरफ से, फाइनेंशियली भी, टेक्निकल सपोर्ट भी और उनकी कैपेसिटी बिल्डिंग भी हो रही है। और दूसरी बात, Paris Agreement के 196 कंट्रीज़ जो हैं इसके मेंबर्स तो हैं, लेकिन इसको इंटरनेशनली भी सपोर्ट मिली है। लेकिन इसके साथ साथ बहुत सी कंट्रीज़ ऐसी हैं जिन्होंने इसको क्रिटिसाइज़ भी किया है। और इस एग्रीमेंट की वजह से जो बिग एमिटर्स हैं जैसे कि चाइना और यूएस, वो अकाउंटेबल होते हैं, कि जवाबदेह होते हैं कि वो अपनी ये जो इतनी एमिशन है इसकी वजह क्या है, और जो है उनको इस टारगेट को पूरा करने की कोशिश भी करनी पड़ेगी। लेकिन दूसरी तरफ इसके डिसएडवांटेजेस भी हैं, जैसे कि सबसे पहले हम बात ही यही करते हैं कि इसमें सबसे बड़ी गलती ही ये है कि ये लीगली बाइंडिंग नहीं है, जिसकी वजह से जो रिच कंट्रीज़ होती हैं वो और रिच होती हैं, एमिशन और ज़्यादा होती है, और वो बज़ाहिर तो अकाउंटेबल है लेकिन एक्चुअली में नहीं है, क्योंकि उन्हें कोई पनिशमेंट तो मिलनी नहीं है। जब पनिशमेंट का कोई खौफ ही ना हो तो कभी कोई जुर्म जो है वो ख़त्म हो सकता है इस सोसाइटी से। हमारा लॉ क्यों बनाया जाता है, लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन क्यों किया जाता है? ताकि जुर्म जो है उसकी उसको कम किया जा सके। लेकिन अगर जुर्म जुर्म कभी भी ख़त्म हो सकता है सोसाइटी से अगर हम मुजरिमों को सज़ा ना दें तो कभी भी नहीं हो सकता। और दूसरा जो है इसमें जो बात है वो एक अनरियलिस्टिक सी बात है कि इसको तमाम कंट्रीज़ को कहा गया कि आप ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी के मिड तक जो कार्बन डाइऑक्साइड की एमिशन है वो नेट ज़ीरो होनी चाहिए। टू डिग्री सेल्सियस से बिलो रखेंगे वो अपना टेम्परेचर, 1.5 डिग्री सेल्सियस से कम रखेंगे वो अपना टेम्परेचर, तो क्या ये पॉसिबल है या नहीं है? So this was all about our today's lecture. Thanks for watching the video, and if you like the video then don't forget to like, share and comment. Thank you so much.